नमि उनने मिनाहं सच्च जुई तिरणम सियंगी जुगं बंदु दयसत जुत्तं ठाण समु कितनं ओच्चं सवेरे अपने मोनिय के बंदस्थान उदस्थान और सत्वस्थान में दो को आधार और एक को आधे बना करके कथन किया था उसका सब भंग के कौन-कौन से बनते हो देखा था अब मतलब लास्ट में कौन सा हुआ था बंदस्थान और सत्वस्थान आधर और बंदस्थान आधिय तो उसकी गाताई पढ़नी है उतनी गाता पढ़ते हैं 685 नमबर गाता है दस गुदये अडवी सती सते बावी सबंधन व अट्टे अडवी से बावी सती चवबंधो सत्वी सदुगे सग उदले, दसक के उदले में अडवी चती सते시는 28, 27 और 26 के सत्व स्थान में दोनों सत्वान, दसका उदले होगा और 28 का सत्वी या 27 का सत्वी या 20 का सत्वी होगा तो वहाँ पर बंदस्थान एक ही है कौन सा 22 पहले गुन स्थान में यह है यह दस का उदे इसले 22 का ही बंद है फिर नव अठे अडवी से पावी सती नव के उदे स्थान में 28 के सत्वस्थान में दोनों का लेना क्रम से नव का उदे स्थान और आठ के उदे स्थान में बाद में आएगा ना आठ का वो साथ में लिया नव के उदे स्थान में और 28 के सत्वस्थान में और 8 के उदे स्थान में और 28 के सत्वस्थान में 22 सती, 32, 21, 21, 17, यह 3 बंदस्तान होंगे, 22, 21, 17, यह 3 बंदस्तान होंगे, और 8 के उदाय में 4 होंगे, 22, 24 बंदो लगाना, नौ के उदय में बावीसती और आठके उदय में बावीसत चो ऐसा क्रम से लगा न door tv,21,17 और 3 बंदस्तान होंगे फिर फिर सत्तविस दुगे 27 और 26 के सत्व में 9 का उदय और 8 के उदय में है 27 और 26 के सत्व में कितना होते हो आगे की गाथा में बता रहे चेसो चैसी नंबर गाता है बावीस बंध चदू तिदू वीशं से सत्तर सयद दुग बंधो आटो दै इगी वीशे सत्तर बंधं विशे सम्तू क्या बता है आठ के उधर में या नुब के उधर में 27 और 26 का सत्वर हते हुए 22 का ही बंध एक 22 का ही बंध आएगा क्योंक्य पहले गुनस्तानन रिगा सत्तान में 27 और 26 का सत्वस्तान है इसले फढ़ी हुथ 42 चदू त्यू वीशं से 24 ते आट प्रकुर्तिक उदैस्थान और सत्वस्थान कौन कौन से लेना चोवीस तेईस और बाईस के सत्वमी सत्तरस आयद दुग बंदू सत्रा प्रकुर्तिका और उसमें नव प्रकुर्ति में सत्रा प्रकुर्तिका केवल और आट प्रकुर्ति में दो लेना सत्रा और तेरा प्रकुर्तिका क्योंकि वहाँ पर चोवता और पाचा गुनस्थान आएगा आट प्रकुर्ति में इसले सत्रा आयद दुग ऐसा लेया अ सहाएच और देश सहाएच ऐसे दो बंध स्थान लेना सत्रा rest consider मझें और नुका उदेर में किवलेक सत्रा प्रउक आईनल नुka उदे 24 23 22 का सत्व तुन है सत्रा प्रउकिर्टिक भी बंद स्थान है और आठ प्रकुर्तिक उदये 24, 23, 22 का सत्व वहाँ पर 17 और 13 ये दो आएंगे आयद दुगसे लगाना वहाँ फिर आठ उदये आठ के उदये में नु के उदये में 21 का सत्व स्थान नहीं है ये ध्यान रखना नु का उदय रहते हुए 21 का सत्व में शाहिस समय दुष्टि को नु प्रकुर्ति का उदय नहीं होगा आठ प्रकुर्ति का ही होगा एक निठ्यात्व कम हुआ और आनंतान बंदी का शाह कम हुए उसको तो आठ के उदये में 21 का सत्व में सत्तर बंधम निसे सम्तु आठ प्रकुर्ती के उदए में 21 का जब प्रकुर्ती का सत्वस्तान होगा तो केवल 17 प्रकुर्ती का ये बंद चवते गुनस्तान के अपिक्षा लगाना पाच्चे गुनस्तान में आठ का उदए वो शाहिस समय दुष्टी को नहीं होगा इसलिए वो आतेवरा का बंद नहीं है यही पर सब गड़बड है वहाँ पर गड़बड मतलब वो ध्यान में नहीं रहता है क्योंकि कहाँ सभी गुनस्तानों में वहाँ नव, आड़, साथ, आड़, साथ, छे बार-बार आता है न इसलिए गड़बड होता है तो यहाँ पर चवते कुनस्तान में शाहिक समय दृष्टी को वहाँ पर आठ का उदय है लेकिन पाचे कुनस्तान में जो आठ प्रकुर्ती का उदय है वो शाहिक समय दृष्टी को नहीं वो केवल वेदक समय दृष्टी को है पहला स्थान केवल वेदक समय दृष्टी को है इसलिए वहाँ पर 21 का सत्वस्थान आठ के उदय में नहीं है इसलिए 17 प्रकुर्ती का बंद तेरा प्रकुर्ती का बंद नहीं आएगा एकिस के सत्वस्तान में फिर आगे हो गया ये सत्तर बंदम विशेशम तो ये विशेश है अब आगे तेरा साथ प्रकुर्ति के उदय में बता रहे है सत्त उदय अडवी से बंधो बावी सपंचयं तेन चवी सतिगे आयदती सत्त उदय साथ के उदय में उसमें भी पाँच सत्वस्तान है तो आठावीस के उदय में बावी सपंचयं बंदो बावी सदी पाच बंदस्तान है बावी सदी पाच बंदस्तान है बावी सदी इकिस सत्रा तेरा नौ पाच है और क्योंकि पहले गुनस्तान से ले करके सात्वे गुनस्तान तक साथ प्रकुर्ती का उदह है कौमन तो यहां अलग-अलग साथ प्रकुर्ती में अलग-अलग बंदस्थान आएंगे सभी में सभी नहीं आएंगे तो 24 सतिगे फिर साथ के उदय स्थान में चोवीज, तेईस और बाइस के सत्वस्थान में आयदति बंदों असंयत, देशंयत और प्रमत्त संयत ये तीनों के बंद स्थान आएंगे मतलब तेन मतलब वो साथ के उदए के साथ हाँ साथ के उदए में ही 24 तरिक का सत्व में आयदती बंदो मतलब असंयत देश संयत और प्रमतसंयत तीनों बंद होंगे मतलब सत्रा तेरा और नू क्योंकि साथ प्रकुर्टिया चौते गुनस्तान में भी है प्रकुर्टी का वहां पर बंदस्थान आएगा फिर इगी वीज़ गयाद बंदुग बंदू साथ प्रकुर्टी के उदय में 21 प्रकुर्टी का सत्व कहां पाये जाएगा चवते और पाच्वे में पाये जाएगा चटे गुनस्थान में नहीं चटे गुनस्थान में साथ का उदय है वह वेदक समय दुष्टी को ही है पहला पहला जो है वह वेदक समय दुष्टी का है वह समझना तो साथ के उदय में 21 प्रकुर्टी के सत्वस्थान में केवल 17 और 13 का बंदा आएगा आयद दोगबंदू अब आगे छे प्रकुर्ति के उदय में बताते हैं छे स्वाट्ट्यासी नंबर गाता हैं चपन उदय वसंतं से आयद तिग देश दुग बंधो तेन तिदो वीशं से देश दुनव बंधयम हो दी चपन उदय छे के उदय में और पांच के उदय में उवसंतं से आयद तिग देश दुग बंधो छे के उदय में असं यत त्रिक मतलब 17, 13 और 9 ये तीन बंधस्तान आएंगे और पांच के उदय में देश दुग क्योंकि पांच के उदय चोथे गुनस्तान में नहीं है चटे पांच और चटे गुनस्तान में है तो आद तेरा और 9 का ये दो बंधस्तान आएंगे और तेन मतलब उस पांच के उदय के साथ ही या और चे के उदय के साथ में ती दो वीसों से ती मतलब तीन दो और वीस तेईस और बाइविस के सत्वस्तान में दे सदुग दे संयत द्विक क्योंकि छे का उदय जो है वहाँ पर वेदक समय दृष्टी को है तो तेईस और बाइस का सत्वस्तान आएगा उसमें छे प्रकुर्ति केस में तो वहाँ पर बंध केवल तेरा और नव का आएगा पाच और छटे गुनस्तान में चे के उदय में तेईस और बाइस का सत्व और पाच के उदय में तेईस और बाइस के सत्व में केवल नव बंधयम नव काई बंध आएगा क्योंकि वह छटे गुनस्तान में आएगा ना छटे शाते गुनस्तान में पाच प्रकुर्ति का उदय पाच चे गुनस्तान में शाइक समय दृष्टी को है वहाँ वेदक समय दृष्टी को नहीं है इसलिए वो तेरा का बंध नहीं आएगा उसके ही केवल उद्यस्थान आएगे वहाँ पर अब नवबंदय हो गया पाँच की प्रकुर्ती के उदजय में हो गया तेश और बाईस के सत्व में नवगा बंदय होता है अब चार प्रकुर्ती के उदजय स्थान में बता रहे हैं और सत्व उपशान्त कशाय में जो है अठाइस चोवीस और एक्किस आउस मिले सत्व में नव बंदो केवल नव काई बंदाएगा क्योंकि चार का उद़े छटे साथवे आठे गुनस्तान में है उसके पहले नहीं है तो नव का ही किवल बंदाएगा और दोनी उद़े पूवों से चार प्रकुर्ती के उद़े स्थान में और कुन साएगा और कोई है नहीं सत्वस्तान आठाइस चोवीस इक किसी है तो किव हो नए ऊपर कुर्थी के उधाय मेंद थीन ही आएंगे न सत्वत्थन तो नौप प्रकुर्थी का बंध हो गया आप 2 निया मतलब 2 के उधाय में और पूंसे मतलब अटाइस 24 और 29 के सत्वहमे ay or 13 या सत्वहिय सत्वह तेरा 12 और 11 के सत्वहमें बढ़्णिर। उठान और चार का बंदश्थान है। उसमें पांच प्रकुर्ति का बंद होगा। उसके बाद चरहां ऑ्ल्व समय में बहां Cार प्रकुर्ति का बंद हो यह नदुन है। तो दो बंदश्थान TS में ने सादून ह्यां ध्यां और आघ्टाइस छोईस एक्किस तेरा बारा ग्यारा इंच्छ सत्वस्तानों में पांच और चार का बंदस्थान है अब आगे एक के उदय में बता रहे हैं एक उदयू वसंतां से बंधो चतुरादि चारिते नेव ए आरदु चदु बंधो चदुरां से चदुतियं बंधो उदय वसंतां से एक का उदय और उप्षान्त के सत्व मनें आटाई चोवीस और एक्किस का सत्व में बंध चतुरादि चारी चार से लेकर चार बंधस्तान है चार तीन दो एक सब बंधस्तान आएंगे नवे गुणस्तान में अबगत वेत के बाद एक का उदय रहता है तो वहाँ चार तीन दो एक करम से बंधस्तान आएंगे सब और ए यारदू चदु बंधू ग्यारा और पाच इन दो सत्व स्थान में एक का ही उदय है अबागे और ग्यारा और पाच के सत्व स्थान में चार का ही बंधा आएगा और चदुरहों से चदुतियम बंधु चार के सत्वों में चार और तीन का बंद आएगा फेस्व एक क्यानो नमबर गाता है ते तीदु बंधु दुगसते दोने एक कयम बंधु एक कों से इगी बंधु गयनमबा मोहनियस दोने एक कयम बंधु दो और एक कों से इगी बंधु एक के सत्वों में एक कही बंधु और एक के सत्वों में गयनम मतलब गगन मतलब शुन्य नभव बोलते हैं उसका अरत जेरोता है शुन्य का बंद है इस प्रकर्म होने के प्रिसायों के भंग यहां समाप्त हो गए अब यहां से नाम कर्म के बंद उदे सत्वस्तानों का बताते हैं चेस्व ब्यानो नंबर गाता है नामसय बंधोदय सतत्थानान सवव भंगाहूं पते उत्तम्वहवे तियसंजोगे विसवथ नाम कर्म के बंद स्थान उदे स्थान और सत्वस्तानों की सर्वभंग प्रत्यक में जैसे अलग-अलग कहे हैं उसी प्रकार तियसंजोगे विसवथ वहाँ पर त्रिशंजोग में भी सरवसर जगह जाना चाहिए नाम चाये वहाँ पर नासस सो गया है वहाँ पर नाम सो तो नाम कर्म के यहां बंद उदे सत्वस्थान बता रहे हैं तो पहले अपन देखते हैं अपने को कितना याद है उसके अनुसर फिर देखेंगे उसमें अपन हर एक गुणस्थान में नाम कर्म के, कितने बंदस्थान है, उद्धान है और सत्वस्थान है, वो देखेंगे, पहला गुणस्थान मिठ्यात्व, इसमें कुल बंदस्थान कितने है नाम कर्म के, तो आपर 23, 25, 26, 28, 29 और 30, 31 और 1 का तो विचार करना नहीं, 31 और एक का बंद कहाँ पर है 7 और 8 गुनस्तान में यह पहले 6 गुनस्तान में उसका बंद है ही नहीं तो 13 का बंद मतलए एकेंद्रे अपरियाप्त यूत है 25 में एकेंद्रे परियाप्त और बाकी सब का अपरियाप्त यूत है ऊथ कोन से बंदस्थान होंगे हैं में पहले गुनस्थान में थेश का भी बंद होगा पहले घुनस्थान में एक को बalप्त है कुण इसमत बंद कर रहा हुए पटीस tes, परियाप्त और बाकी के सब अपरियाप्त होते हैं मतलब इनका बंद करने वाले मिध्या दृष्टी होंगे 26 में अगें परियाप्त वायुकर बंद होता हिए 29 में मनुष्य तिर्यंच और आगे के दो नहीं होंगे एक ही देव तिर्तेउत नहीं होगा बाकि सब पहले गुण स्थान ही होंगे और 30 का जो प्रकार propose उसमें आखिर के दौ प्रकार नहीं होंगे मनुष्य तिर्तेउत और देव आहरक телефgefत नहीं होगा बाकी 30 के 6 प्रकार में से 4 प्रकार होंगे 29 के 5 प्रकार होंगे 28 के 2 प्रकार होंगे तो कितने बंदस्तान होगे एकुल 7 होगे 6 बंदस्तान होगे आखिर के 2 छुड़ गए 31 और 1 का उदस्तान पहले गुनस्तान में कितने है 21 विक्रागतिकाल में और एकंद्रिय में चोविस 25 उद्रिय स्थान एकंद्रिय में भी है 24 विक्रागतिकाल Уद्वें सबी में एकेंदए और स्कीरेंद्रें inclus जाएगा ना कि जाएग डेवनार्चे तरह में शरेप involvesam happiness कि उता है और एकेंद्रेंद भी सप्ताइस होता है अलग अरकाल में देखा है इसे भीर आट वियूदेस, और उन्तिस 31 क्या पेक्षा 31 आएगा तिरतंकर का 31 नहीं आएगा 9 आट नहीं आएगा उदैस्तान तो कितने होगे 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 इसमें आखिर का एक नहीं है केवल और 20 नहीं है और 9 और 8 नहीं है तो कितने उदैस्तान होगे 9 होगे 12 उदैस्तान में से 3 छोड़ दिये कहा पर लिखना पड़ेगा आभी लिखना ने अपने दिमाख में रखना समझ ना केवल अब सत्वस्तान में से कौन कौन से होगे 9 का नहीं होगा यहाँ एक जू के पिक्षा से लेते न मतलब एक साथ एक जू में कितने पाए जाते हैं उसको इस्थान कहेते हैं तो 9 का नहीं है क्योंकि एक साथ वो दोनों का सत्व जिसको नरक में नहीं जाता है इसले बैननों एक्यनों नब्बे अठ्यासी चवरैसी बैसी यह आएंगे बस यह आहारक रही थे यह आहारक रही थे यह तिरतंकर आहारक रही थे और यह देवदी करही थे नारक चतुष करही थे और मनुशदी करही थे लग उसके आग पिछे के भिले आगे आगे बढ़ाते जाना हो तो 1, 2, 3, 4, 5, 6 डुसरे गुणस्थान गां कोईए एकेंद्रय संबंदी और विकलत्रय संबंदी विच्चुती सब पहले गुणस्थान में हो जाती है बंद विच्छुति इसलिए वो सब यह सब 23, 25, 26 एक बंद हो जाएंगे तो यहां पर तीन यह पाई जाएंगे बंद स्थान एक 28 देव गति उता नरा गति तो भी बंद हो जाएगा क्यों देव गति उता रहेगा 29 में विकलत्रय का नहीं होगा पंचेंदरे तिरींच और मनुष्य उतर रहेगा पहले ञुंद स्थान पर पर्यों देव संबंदि नेतं वहाँ पर रहेएंगे 29 के दो प्रकार आएंगे और 30 का एक प्रकार आएगा ये अपने उस समय भी देखाता सन्तरा बंद स्थानों में और 28 प्रकार आएगा देवगतुथ विख्रह गति काल केवल बादर प।्रुत्वी कायिक बादर अपने जलकायिक और बादर प्रत्यक्वनस्पति कायिक इन तिनों काता हैं मतला है केंद्रय पर्यापत ही होगा तो उसके प्रक्षा से आएंगे सब यहाँ पर तो 21 का भी विख्रह गति काल आएगा और मिश्रेकल दोई काल आते हैं इसले 21 होगा और 24 होगा और 25 भी होगा नहीं 25 उसके अपेक्षा होगा देवों के अपेक्षा देवों में दुसरे गुनस्थान में वहाँ पर मरन करके जाता है तो आं मिश्रेकल में कितना होता है 25 का उदे होता है 25 में एकेंद्रे का नहीं आएगा क्योंकि शरी परयाप्ति काल तक दुसरा गुनस्तान नहीं रहता है वह दुसरे गुनस्तान से मिठ्यातो गुनस्तान में चला जाता है दुसरे गुनस्तान का काल कम है परयाप्ति का काल बढ़ा है इसलिए शरी पर्याप्ति पूरी होने के पहले ही यदे एकेंद्र जू गया भी दूसरा गुनस्तान में मरन करके एकेंद्र में गया तो भी मिश्रकाल में ही वो मिध्यातों गुनस्तान में पहुंच जाता है इसलिए दो ही काल वहाँ पर होते हैं या भाषा परियाप्तिकाल होगा बीच के दो काल नहीं होगे शरीप परियाप्तिकाल उच्वास परियाप्तिकाल नहीं है इसलिए वहाँ पर 26-27 का उदई नहीं होगा किसको 27 अठाइस नहीं होगा 26 पंचेंद्रे तिरेंचे विकरत्रे और मनुशी के अपेक्षा से होगा 27 अठाइस नहीं होगा 25 चबश 27 अठाइस गुसरे गुनस्तान में नहीं होता है 29 पंचेंद्रे तिरेंचेंद्रे और मनुशी के अपेक्षा 31 पंचेंद्रे तिरेंचे दोनों के अपेक्षा से है 31 पंचेंद्रे तिरेंचे अपेक्षा से आएगा 29 यह मनुशी अपेक्षा नहीं होगा हाँ वो गोटल होता है सत्वस्तान दुसरे गुनस्तान में कितने होंगे केवल 90 काई वहाँ पर होता है आहरख दियकर तिरतंगर की सत्तावला जो दुसरे गुनस्तान में नहीं जाता है इसले एक ही सत्वस्तान है दुसरे गुनस्तान में तो खाली वर होते हैं अड़त दिससर दक्षा तेतने लाइंग लगा देते फिर अच्छा है तिसरा गुनस्तान यहाँ बंदस्तान कितने हैं तिरेंचे का कम हो गया तिरेंचे गति की बंदों इच्छती दुसरे गुनस्तान में हुई तो केवल मनुष्य और तिरेंचे देव गतिवत बांदेंगे और देव और नार्की मनुष्य गतिवत बांदेंगे इसलिए देव और मनुशन तिरेंची के अपेक्षा 28 इसका ही बंद होगा देव गतियुत और ते इसके देव और नार्कियों के अपेक्षा से 29 मनुशन पर याप्तियुत का बंद होगा तिस भी कहा है गागा तिरे अंचे गति के बंद भी चुति होगी न पजेलरी के बंद भी चुति होगी यहां पर एक ना संख्या लिखना रहे हैं दो तीन चार पांच छे साथ तीस तो मनुश्य तिर्थे उता आएगा ना वो चौते गुनस्थान में आएगा यहां पर नहीं आएगा दो बंदस्थान हुए तिसरे गुणस्थान में उदैस्थान तो यहाँ पर कोई काल नहीं है एक भाषा परियाप्तिकाल ही है तो तिसरे गुणस्थान में भाषा परियाप्तिकाल में कौन-कौन से पाई जाएंगे देवनार क्योंकि अपेक्षा 29 मनुश्या और गिरेंचों के अप्रिक्षा 30 और 31 इत्तीन ही उद्यस्थान पाए जाएंगे यहाँ पर विग्रगति काल वगरे नहीं है इसलिए जो भाषा पर आपती काल में होते हैं वे ही होंगे 13 में सत्वस्थान सत्वस्थान तिर्तन करके सत्तौक और नहीं आता है और रखबी के सत्तौक आसकता है तो यहाँ ब्यानौः और नभ्ये दो ही सत्वस्थान पाए जाएंगे कि तिस चौता गुनस्तान इसमें बंदस्तान मनुष्य और तिरेंचों के अपेक्षा 28 और मनुष्य में देव तिर्थ यूत तिर्थंकर का भी बंद होगा और देव और नार्गयों के अपेक्षा से 29 और 30, 29 में दोग प्रकार आएंगे एक मनुष्य पर्याप्त हुतो देव की रहता हुतो और 30 में मनुष्य तिर्थ यूत यूतो एक यू प्रकार आएगा 28 29 मनुष्य और 29 30 देव नार्गयों को तो यह तीन बंदस्तान होंगे उद्धान तो यहां पर देवनार की उनकी अपिक्षा 29 का आएगा भाया नहीं यहां पर यहीं न विग्रगतिकाल हैं मिश्रकाल है शरीर परयाप्तिकाल उच्छवास परयाप्तिकाल के चौते गुनस्तान में सब होता है ना मरन करके जाता है इसलिए तो यहां पर 21 होगा 24 होगा वो एकेंद्रियों क्या पिक्षा ही है 25 होगा 26 भी होगा 27 भी होगा 28 होगा 29 30 31 31 31 31 होगा इसलिए पहले गुनस्तान से 24 कम किया तो आट उदैस्तान होगा अब सत्वस्तान तिरतंकर साइट का सत्वर होता है इसलिए त्रयान्नो ब्यान्नो एक्क्यान्नो और नब्बे यही आब आगे सब गुनस्तानों में आएंगे सत्वर चवते पाच्वे छटे सात्वे आट उदैस्तान में यह सत्वस्तान होंगे आट ऐसी चवरेसी बैसी यह तो केवल तिरियंचों में और मनुशे के उद्बनस्तान में दो होंगे पहले गुनस्तान में यह आगे है नहीं उसका सत्व अब आगे पाच्वे गुनस्तान में अब नार्के और देव भी कठ हो गए तो यहाँ पर बंदस्तान देव और मनुशे और तिरियंच आट थाइस का करेंगे और मनुशे जो है देव तिर्थे उत करेंगे तिरियंचों के अपेक्षे केवल आट थाइस का है और देव और मनुशे के अपेक्षा से देव तिर्थे उत का होगा तो यहां दो ही बंद स्थान है तिरेंच और मनुष्य दो ही आते न पाचोगुन स्थान में उदे स्थान भी यहां पर तिरेंच और मनुष्य के अपक्षा से आएंगे तो मनुष्यों में और दिरेंचों में भाषा पर्याप्तिकाल में 30 का ही उदे होता है कुरे जीवन पर 30 प्रकूर्ति का उदे होता है और उद्ध्योत यूत को 30 का उदे होता है इसलिए दो ही उदे स्थान आएंगे सत्वस्थान कितने होंगे यहां पर यह होंगे आगे की सब गुनस्थानों में चार-चार ही है सत्वस्थान कम कम होता अगे के गुनस्थानों में बंदव परपुर्तिय कम होती जा रहे है वो भंग कम होते जाते ना आगे दुरबग आनादेया एशिकिर्थी के चौटे गुनस्तान में उदर चुत्ती होई तो पाप्रप्रकुर्तिया कम होई वहाँ पर फिर भी पाप्रकुर्तिया है वहाँ पर चौटे गुनस्तान में केवल मनुष्य ही तिरेंच नहीं है तो यहाँ जो पाप्रप्रकुर्प्रकुर्प्रकुर्प्रकुर्प्रकुर्प्रकुर्प्रकुर्प्रकुर्प्रकुर्प्रकुर्प्रकुर्प्रकुर्प्रकुर्प्रकुर्प्रकुर्प्रकुर्प्रकुर् आरक का आरक की अप्रेक्षा से सब आएंगे कि वह पर 21 नहीं 25 27 28 29 यह आरक शरूर की अप्रेक्षा और सामान्य अमुनियूं के अप्रेक्षा 30 का आएगा तीस ही आएगा इक तीस में एक दो तीन चार पांच पांच उदर स्थान होंगे सत्वस्थान यह चार है आटवे गुनस्थान तक वह ही रहेंगे सत्वस्थान शात्वे गुनस्थान में बंदस्थान बंदस्थान वह तो रहेंगे आओर आरक भी का बंद चलोगा ना यहां से 39 तीस देव आहरक्युतो एकत्स 12-38 इहां पर चार बंद स्थान यहांपर ंङबर तीस का ही होगा अब आगे साथवे आटवे नवे दसवे ग्यारवे बारवे गुनस्तानों में केवल तीस प्रकुर्ती का ही उदे रहेगा फिर तेरवे गुनस्तान में समुध घात केवली में ही फिर वहाँ पर कार्मन का योग में वगरे बदल होगा तो एक उदरी स्थान यहां पर तिसका और सत्वस्थान यहीं चार है आटवे गुण स्थान में उदरी बंद स्थान यहीं चार रहेंगे और एक बढ़ जाएगा यहां पर आखिर के भाग में एक प्रकुर्ति के शस्किर्ति का बंद होगा क्योंकि छटे भाग में तीस प्रकुर्ति की बंद विचुति हो जाती है तो एक केवल वहाँ पर एक शकिर्ति का बंद रहता है तो पांच बंद स्थान होंगे आटवे गुण स्थान में और उदरी स्थान एक तीस का ही रहेगा सत्वस्थान यहीं चार रहेंगे अब नवे गुण स्थान में बंद स्थान तो यहां से आगे एक ही रहेगा एक प्रकुर्तिक एक बंद स्थान दस्वे गुण स्थान में भी एक प्रकुर्तिक एक ही बंद स्थान रहेगा यहाँ पर आगे नववे दसवे आधि गुनस्थान में 30 कही उदे रहेगा सत्वस्थान अब यह आटवा गुनस्थान इहाँ है नववे गुनस्थान में यहाँ पर सत्वस्थान कितने होंगे आठ होंगे यह तो चार रहेंगे ही और तेरा प्रकुर्ती का शय होने के बाद एक साथ आसी इसी चार में से तेरा कम करो तो आसी उन्यासी अटत्तर और सतत्तर हो जाएंगे आठ सत्वस्थान होंगे नववे गुनस्थान में और दसवे गुनस्थान में एक बंदस्थान एक प्रकुर्तिक तिस प्रकुर्तिक एक उदैस्थान और यहाँ सत्वस्थान यहाँ पर उप्षम स्रेणी के तो आठ ही रहेंगे यहां पर दस्वे गुनस्तान में उप्षाम स्रेने और शपक स्रेने के अपेक्षा से यह सत्वस्थान आएंगे अब ग्यारवा गुनस्तान में बंद जेरो बंद नहीं यह क्योंकि शक्रति के बंद विच्चित्ति हुई उदे एक तीस प्रकुर्ति का ही होगा सत्व चार का ही रहेगा यहां पर ब्यांत्रान्नों ब्यांनों एक्यान्नों और नब्बे वो शपक स्रेने का नहीं रहेगा बारवे गुनस्तान में यहां बंद है नहीं तेर्वे में भी बंद नहीं चवद्वे में यहां पर ग्यारवे गुनस्तान में एक तीस का ही होगे बारवे में भी तीस का ही होगे हैं तेर्वे में यहां पर नई समुद्गात के पेशन सब है न होगे बीस सामाने के उली 21 तीरतंकर के उली 26 सामाने के उली 27 तीरतंकर के उली 29 सामाने के उली को भी है फिर 30 सामाने के उली 31 तीरतंकर के उली एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ आठ ओदैस्तान होंगे यहां पर कर्मन कायोग में 21 फिर वहाँ पर मिश्रकाल में 26 27 शरी परियाप्तिकाल में 28 29 फिर उच्वास परियाप्तिकाल में 29 30 और भाशा परियाप्तिकाल में 30 और 31 एसे सामाने के उले यारति तंकर के उली लेलना के कुट रहा पर वहां काता में उन्होंने दिया नहीं होगा न इसलिए नहीं लिखा है तो यहां दो ही लिए हैं है ये है केवल समदगात में है समदगात की वर्षा न ले करके किया है यहाँ पर ग्यारवे गुनस्थान में चार बारवे गुनस्थान में चार कौन से आएंगे असी उन्यासी अटतर सततर बारवे में तेरवे में भी चार आएंगे असी उन्यासी अटत्तर और सतत्तर जो उदे गुनेस्तान में बंद नहीं उदे एक उदेस्तान है ना नो और आट होगा दो उदेस्तान है और सत्त्तवस्तान छे हैं यह चार रहेंगे द्विचरम समय तक और छरम समय में दस और नौ धिर्तंकर के उली को दस और सामाने के उली को नौ का उदे रहे गा वो गाता में नहीं लिया होगा इसलिए नहीं लिया है वहाँ पर चे सुत्रानू नम्बर गाता है चनव चतिय सगईगी दुग तिग दुग तिन्नी अठ चत्तारी दुग दुग चदु दुग पन चदु चदु रेय चदु पनिय चदु और रेख लेते हैं एगएग मठ एगएग मठ चदु मठ के वली जिनानं एग चदुर एगच दुरु दो चदु दो चक्क उदयमसा तो यहां चैुद घिना स्थान में कितने बंदा स्थान और कितने सत्व स्थान हैं नाम करम के सब संख्या बताई के वल इसमें प्रकुर्तिया कोंसे आगे बताएंगे क्रम से लगाना पहले गुणस्थान में चन नवच्छ चे बंदस्थान, नव उदैस्थान, चे सत्वस्थान पहले गुनस्थान में फिर दुसरे गुनस्थान में तीय सग इगी तीन बंदस्थान, साथ सत्वस्थान और एक सत्वस्थान फिर दुसरे गुनस्थान में दुग तीग दुग दो बंदस्थान, तीन उदैस्थान, दो सत्वस्थान फिर चवते गुनस्थान में तीन ने अठ चत्तारी तीन बंदस्थान, आट उदैस्थान और चार सत्वस्थान फिर पाच्य गुनस्थान में दुग दुग चदू दो बंदस्थान, दो उदैस्थान, चार सत्वस्थान फिर चट्य गुनस्थान में दुग पन चदू दो बंदस्थान, पाच उदैस्थान और चार सत्वस्थान फिर चदू रेय चदू सात्य गुनस्तान में चार बंदस्थान, एक सत्वस्थान, एक उदैस्थान और चार सत्वस्थान फिर आगे नवे गुनस्तान में एक एक मठ एक बंदस्थान, एक उदैस्थान और चार सत्वस्थान एक और चार एक और चार तो वो चल रहा है फिर आगे नववे गुनस्थान में एग एग मठ एग बंदस्थान एग उदय स्थान आड सत्व स्थान फिर दसवे गुनस्थान में एग बंदस्थान एग उदय स्थान आड सत्व स्थान दसवे गुनस्थान में शपक स्रेनी के अपेक्षाच चार और उप्षम स्रेनी के प्रिक्षा चार फिर चदु मठ मतलब ग्यारवे बारवे गुणस्थान में केवली जिनानम और केवली जिनुंके एग चदु रेग चदुरो एक उदैस्थान और चार सत्वस्थान और बारवे गुणस्थान में भी एक उदैस्थान और चार सत्वस्थान उसमें बदरे मुंषदाला नहीं कर दा हिए लिए घधाल में 2 चदवीध श्भी कि यहादबर हें चोरदियसतान और close by duh साथ इसलिए याग सासे बत स्दुश्था समय ind 담 बंदने शब्द क्योंकि यहाँ पर यह लास्ट में कि उदया और सत्वस्थान नहीं एग चदू, एग चदूरो दो चदू, दो चदू, दो चक्क उदयांसा ऐसा लगा नहीं क्रम से बंद करेंगे तो मात्रा बढ़ जाएगी एग चदूर, एग चदूरो दो चदू, दो चक्क बंद उदयांसा भी चल सकता है लेकिन यहाँ पर वो लास्ट के दो दो लिये इसले उदयांसा ही लियाओगा ठीक है अब दोनों पाट बेदे, बंद उदयांसा है तो सभी के लिए लगाओ अब चेवल संख्या बताई अब कौन-कौनसे छे बंद स्थान कौन-कौनसे नवुदैस्तान कौन-कौनसे छे सत्वस्तान इनका यह बता दे, प्रकूर्टिया बताएंगे नामसय बंद दय सतानि गुणं पडुच्य उतानि पते आदो सववं भनिदवं अत जुत्तिये नाम करमक के बंद उदयर सत्वस्तान गुनस्तानों का अश्रे करके पहले बताए है अब वे ही पते आदो मिला प्रत्यक में अत जुत्तिये सववं भनिदवं आर्थ युक्ति से आव अभी युक्ति लगा करके वहाँ पर बताओ कितने होते हैं आचारी पर कहते हैं कि अपनी युक्ति से सब करो पहले तयार अत्त जुत्तिय भनिदवम आर्थ की युक्ति से कहना चाहिए अब वो आगे कह रहे हैं कि कौन-कौन से बंदस्ताने वे हैं 696 नंबर गाता है इसलिए आपको नहीं मिल रहे हैं तेवी साधी बंधा इगिवी साधी निवदय ठानानी बानवदादी सत्तम बंधापुन अठवी सत्यम छे बंधा स्तान कौनसे एगिवी साधी पहले गुनसान में छे बंधास्तान है कों से लेना Jesus से लेकर के छे लेना थेज 25 26 28 29 तिस फीर इगिवी साधी ने उदय ठाना नहीं उदय स्तान 21 सेले लेकर के लेना कितने हैं नूँ हैं तो 21 44 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, यह नव लेना, फिर बानव उदाधी सत्तम, ब्यानव से ले करके तीन का सत्व लेना, यह ने इस छे सत्व, ब्यानव, एक्यानव, नब्य, आट्याईशी, चावरेशी, ब्याईशी, फिर बंधा, पुना दुसरे गुणस्थान में, बंधस्थान कितने बत हैं, दुसरे गुणस्थान में, तीन बताएं, कौन से तीन लेना, आट्वी सतियम, अट्थाविस त्रिक, अट्थाविस, उन्तिस और तीस, जब त्रिक, द्विक, चतुष्क बताते हैं, तो सिधा लेना, उससे क्रम से लेना, अज़ छे सु सत्यानों नंब्र गाता हैं, वीसादी एक तीसंता, सत अट्थाविस उना, उदयासतम नवदी, बंधापुन अट्थाविस दुगं, में बंद स्थान तो तीन बताएं और उदय स्थान साथ बताएं वह कौन से लेना एगी वी सादे एक कती संता आच सत्त अट्वीस हुना 21 से लेकर 31 ले लो और उसमें बीच में 27 और 28 छोड़ दो 27 और 28 से उन बाकि सब उदय स्थान लेना क्योंकि आपर शर्य पर्याप्तिकाल और उच्छवास पर्याप्तिकाल नहीं है इसलिए रा 28 और 29 का स्थान नहीं आया उदय हो गए सत्तम नवदी सत्व केवल नब्वे का है एक का ही सत्व है एक सत्व स्थान है फिर चौते गुनस्तान में बंधा पुन अठवीस सदुगम बंधा अठवीस अधी दो मिला 28 और 29 दो बंद स्थान है चौते गुनस्तान में चिसर का है दो हो गए ना दूगती को दूगत ने तुष्रे गुणस्तान में बंद अठावी सरुंतिस का है दो ही बंदस्तान है अब उदस्तान तीन है वो आगे बता रहे हैं एगुनती संतिदयं उदयं बान वुदिन वुदियं सत्तं अयदे बंद ठानं अठावी सत्तियं होदी बताए अठावी सरुंतिस और उदस्तान तीन है कोंसे तीन इगुनतीसं तीदयं उदस्तान अठावी सत्तियं होदी बंद स्तान तीन है अठावीस उंतीस और तीस और उदय कितना है वो आगे बता रहे हैं छे सुन निल्न नव गाता है उदया चोवी सुना इगिवी सपड़ी एकती संता सत्तं पड़म चवकं अपोवकरण तिनायवं उदस्तान 24 को छोड़कर 21 से लेकर 21 तक सभी है चार कम करना 20 और नव आट जो है वो कम करना और बीच का 24 कम करना तो आट उदस्तान है 21, 25, 26, 27, 28, 29, 31, 31 और सत्त्व कोंसे पड़म चवकं पहले चार का सत्त्व है थ्यन नव बैन एक्यन नव नव नबबे कहां तक ये सत्त्व चार है लेना अपोवकरण तिनायों अपोवकरण परेंट आप सत्त्व बतानी की जरुरत नहीं अपोवकरण परेंट ये चार ही सत्त्व स्थान है पहले चार अब बंदार उदय केवल बताएंगे 28 दुगं बंधो देशे पमदेय तीस दुगं उदो पणवीस सत्तवीस पढ़े चत्तार इठानानी ही पांच्यों गुनस्थान में 28 और 39 का बंद है बंदो और पमदेय तीस दुगं मुदव प्रमत्त में तीस द्विक का उदय है यहाँ पर इसका बताया था न मैं सत्व तो पहले बताया ही है, प्रमत में भी दो ही बंदस्थाने, दोने में लगाना, देशे पमदेय, बंदस्थान पाच्वे में और छट्टे में समान है, 28 और 29, और 32 उदव, 30 और 31 का उदव है पाच्चे गुनस्थान में, और छट्टे गुनस्तान में 25, 27 पहुड़ी चत्तारे ठानाने 25 और 27 आधी 4 27, 28, 29 और 30 इस प्रकार पाँच उदय स्थान है छट्टे गुनस्तान में और पाँच गुनस्तान में केवन 30 और 31 का उदय है अब आगे सात्वे गुनस्तान से बताते हैं अपमत्यय अपूवे अडवी साधीन बन्धम उदोदो तीसमने 28 हुमें जसकित्ते एककयम बन्धो अपमत्यय अपूवे अडवी साधीन बन्धम उदोदो सातवे गुनस्तान में और आटवे गुनस्तान में 28 से लेकर सब बंदस्तान है 28, 29, 30, 31, 31 एक तो केवल अपरव में लगाना अपरमत्त में नहीं चार लेना अपरमत्त में नहीं चार लेना अपरमत्त में चार और अपरमत्त में चार बंदस्तान बताए तो आठाई साधिक चार आएंगे और अपर्व करन में पाज बताये तो आठाई साधिक पाज बंद स्थान आएंगे फिर तीसम अने अटिसु में अने उर्तिकराव सुक्ष्म सामप्राई में उदय जो है वहो अब उदय बता रहें ग्यारवे बारवे में गुणस्तान में उदय तीसम सत्तम पड़मचव कंच सीदि चव संते खीने उदो तीसम पड़मचव सीदि चव सत्तम नववे और दस्वे गुनस्तान में उदय केवल तीस प्रकुर्ति का है मुनश्य का केवल फिर सत्तम सत्व जो है पड़मचव कंच और सीदि चव प्रतम चतुष कमल त्रैननो बैननो एक्यनो नब्बे और आसी उन्यासी अटतर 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 एचार फिर ग्यारवे गुनस्तान में खीने उदय तीस है ग्यारवे में भी और बारवे में भी उदय तीस का है और सत्व क्रम से लगाना ग्यारवे में पड़मचव और बारवे में सीदि चव ग्यारवे गुनस्तान में पहले चार सत्वस्तान है बारवे गुनस्तान में अस्या जोगिम्मिय तीस इगी तीसम नवठयं उदो सिदार चौँ चक्कं कमसो सत्तं समुद्धेटं। जोगिम्मिय अजोगिम्मिय तीस इगी तीसम नवठयं उदो। कि योगी में 30 और इकत अल्ब सयोकियोवली में mein 59 और और आठ सब गुनस्तानों में बंदः स्थान और सत्वस्तान बता हैं सब गुनस्तानों में अब सब चौदा सुमास्यों बंद अूदय सत्व स्थान गटाने यह घटाएंगे । सब में गटाएंगे जौदा साझती जाजी विल्य समास में करेंगे it भध टा पुट mission ४ dua ॥ सबमें कितने अब शाल आण विशी में आदार अद 20 नहीं है पहले ये बता रहे कि सब जीव समासों में कितने बंदस्तान उदैस्तान सत्वस्तान होते हैं और सब मारगणाओं में कितने बंदस्तान उदैस्तान सत्वस्तान सब चौदा मारगणा घटाएंगे नाम कर्म के बंदस्तान उदस्तान और सत्वस्तान उंको पनी गुणस्तान में देखा है और यहाँ पर जीव समास में बंदस्तान उदस्तान और सत्वस्तान बता रहे कि किस जीव समास में कितने बंदस्तान उदस्तान और सत्वस्तान है उसको अपन निकालेंगे पहले मतला में इसमें पहले साथ आपर्यापतो मतलब एक इंदीर, द्विंद्रे, तुरिंद्रे, चत्रिंद्र, आ सॉधनी पंच इंद्रे, आ सुख्श मरों बादर न इस साथ अपर्यापतो में بंदस्ठान मतलब वे कौन कौन सा बंद करेंगे कौन-कौन से बंदस्थान उनमें पाए जाएंगे तो 23 का बंद कर सकते हैं सबी मतलब अपर आप तो एक इंद्रिया दिख 25 का भी बंद कर सकते हैं 26 का भी कर सकते हैं 28 का नहीं कर सकते हैं क्योंकि 28 में देव गतियर नरगतियुते उसको उसका बंद उनको नहीं होगा तो वो बंद कर सकते ना अपरियाप्त जीव हाँ उदे नहीं होगा लेकिन अपरियाप्त जीव एक एंद्रे परियाप्त इतका बंद करेंगे मनुष्य परियाप्त इतका भी बंद करेंगे तिरेंचे विंद्रे तिरेंद्रे परियाप् एक छोड़ करके 23, 25, 26, 29 और 30 एक 28 का बंदस्तान उनको नहीं होगा बिच का कुटा देवनार के साथ 28 देव और नार के देव गतिवत और नरगतिवत बंदस्तान है इसलिए उसका बंद उनको अपरयापतावस्ता में नहीं होता है इसलिए 28 का बंदस्तान नहीं होगा पाच बंदस्तान होंगे अव यहाँ साथ अपरयापतों में उदे स्थान जो है वो लेंगे करम से अपने देखेंगे 21 का उदे विगरगति काल में इंडरे जयोंक होता है फिर 24 का बिष्रकाल में उदे होता है और 26 का इसमें मनुष्य विइनरे एक मस मिट होगे विकलत्रे और सौधनी पंचेंद्रिया और मनुष्य इनको 21 और 26 का उदे रहता है पर्याप्त अवस्था है इसलिए आगे की काल आते नहीं उसमें दो ही काल आएंगे एक विग्रगति काल और मिश्रकाल उच्वास पर्याप्ति काल और भाष्य पर्यपति काल उदे रहता है तो इसलिए कितने उदे स्थान होंगे तीन उदे स्थान होंगे लब्दे पर्याप्त नाम कार्म का उदे उनको नहीं होता है आपर्याप्ता जीव है यहां हारगद्री का सत्व हो सकता है तो तुर्दंकर का सत्व केवल नहीं होगा 20-90-88-84-22 यह पांच सत्वस्थान यहां पर हो सकते अपर्याप्ता वस्था में सुक्ष्म एकेंद्रे पर्याप्त जी अब तो इसमें सुक्ष्म एकेंद्रे पर्याप्तों में बंदस्थान कौन कौन से होंगे तो यहाँ पर भी 23 का बंद होगा क्योंकि वे पर्याप्तों तका बंद करते हैं पचिस का भी बनत्य स्थान होगा, एक एंद्रिय और पर्यापत का बन्द करते हैं, 26 मने एक एंद्रिय का भी बन्द होगा और 29 में, पंचेंद्रिय तिरियंच थक और मनुशका भी होगा, और 30 का, यही पाज बन्द स्थान उनमें भी पाये जाएँगे, उदय स्थान सुक्ष्म एकेंद्रिय पर्याप्त जीव है तो यहां पर 21 का होगा 24 का उदय स्थान होगा अब थोड़ा सा मैं बोलते हूं फिर बाद में 24 फिर शरीर पर्याप्ति काल में 25 का उदय होगा और यहां इनको आतप और उद्योत का उदय नहीं होता है इसलिए 25 और इसलिए आत्तप और उद्योत से उदय स्थान नहीं होगा सत्त हैं तो एक इंद्रिय हैं तो एकिंद्रिय में जो पाए जाते 21, 24, 25 और 26 वे यहां पर उद्यस्थान पाए जाएंगे 4 और 1 हां बहां पर रहा गया क्या हां साथ अपर याप्त हैं तो इसमें अलग-अलग हाँ हाँ वहाँ पर रहा गया क्या हाँ साथ और परियाप्त है तो इसमें अलग-अलग ले आए क्या उन्हें बंदस्तान है होंगे 23, 25, 26, 29, 30 होगा उदैस्थान में और 214 इसमें होंगे एकेंद्रे में और 216 त्रसों में होंगे यहाँ पर एक साथ लिख देया ना और सत्वस्थान जो है वहाँ पर भी वही होंगे ना वस्थान यही पाच होंगे 92, 98, 84 और 20 इसी प्रकार बादर रेकेंद्रे पर्याप्तों में बंदस्तान यही होंगे 23, 25, 26, 29 और 30 और उदस्तान यहाँ पर बादर रेकेंद्रे इसले यहाँ पर एक बढ़ जाएगा 21, 24, 25, 26 और 27 आता पर उद्ध्योत्युत यह एक ही सबको एक ही होगा ना वहाँ पर दंदस्तान और सत्वस्तान समान ही होंगे यहां 26 में तो आतप्रहित भी आता है और 27 में आतपुद्योट सोहित हैं तो यहां पर उद्य स्थान कितने होंगे पाँच होंगे और सत्वस्थान यहीं पाँच होंगे क्योंकि सब एकेंद्रयमिये सत्वस्थान पायम्लाहारगद्विक्का बंदक किया हुआ जीव पर्याप्त में भी उत्पन हो सकता है बादर में तो हो सकता है वो तो हो जाएगा ना तो 26 वा कामन्ड लिया ना पर पर्याप्त विकलत्रे जीव में वे भी कौन कौन सा बंदक करेंगे यहीं बंदस्थान आएंगे वे भी सब एकेंद्रया पर्याप्त वित पर्या एकेंद्रया पर्याप्त वित आतप यूत और मनुशतिरियंच का बंदक करेंगे तो पाचे बंदस्तान आएंगे उदय स्थान यहाँ पर 21 और 26 आएगा 24 ने आएगा एकेंद्रे में 24 का आता है और विकलत्रे पंचेंद्रे मनुश्यों में 26, 28, 29 और 30 31 का भी होगा उदय विकलत्रे जियों को तो 6 उदय स्थान आएंगे 31 उद्योत्य उद्योत्य है इसलिए 31 का उदय स्थान उनमें पाया गया सत्वस्थान यह पाच होंगे अब आगे परियाप्त असवधी पंचेंद्रिया इसमें बंदस्तान कितने होंगे 23, 25, 26, 28 भी आएगा इसमें क्योंकि वो बहुनवासे रवंतरवासी में उत्पन हो सकता है पहले प्रतम प्रत्वी में उत्पन हो सकता है इसलिए 28 का नरग गतिवत और देव गतिवत दोनों बंदों उसको पाए जाते हैं 29 और 30 इस प्रकार यहां 6 पंदस्तान होंगे और उदैस्तान यही होंगे 21, 26, 28, 29, 30 और 31 यही चाही उदैस्तान आएंगे और 5 सत्वस्तान यही आएंगे सब आएंगे अब पर्यापत साओधी पंचेंद्रिया का पर्यापत साओधी पंचेंद्रिया वह विकलत रही के आएंगे और साओधनी के सब के समान ही है उदैस्तान अब पर्यापत साओधी पंचेंद्रिया में सब आएंगे देव नार की तिरियन चर मनुष्य चारोगति के जीव आएंगे तो यहां बंदस्थान सभी होंगे 23, 25, 26, 28, 29, 30 और 31 और 1 मनुष्य आएंगे ना यहां पर इसलिए आड़ बंदस्थान होंगे उदैस्तान यहां पर जो एकेंद्रे को होता है वो छोड़ना बाके बाके सब होंगे बीस का भी लेकिन वहां पर सउधनी ये सउधनी ये तो लिया है क्या इसलिए केवली नहीं लेना बारवे गुणस्थान तक कही जीवले ना 21, 26 एकेंद्रे नहीं होंगे इसमें इसलिए 24 का वो दैस्थान नहीं है और 25 का भी नहीं है लेकिनि 25 आएगा ना देव और नार क्यों क्या परिक्षा 25, 26, 27, 28, 29, 31 सब दैस्थान आएंगे यहाँ पर पहला और दुसरा लास्त छोड़ करके नव दैस्थान आएंगे क्योंकि आपर देव और नार क्योंकि अपरिक्षा से 25 भी आएगा 27 भी आएगा 29 आएगा 28, 29 आएगा और मनुष्यति रेंच उनके अपरिक्षा 21, 26, 28, 29, 30 और 31 आएगा इसले परियाप्त होने के बाद भी मिश्रकाल रहता है नेकिन उसमें दूरते परियाप्त आवस्ता को भी परियाप्त तक में लेंगे ना और सत्वस्थान कौंकौं से पाई जाएंगे इसमें 29, 29, 29, 90, 88, 84, 22 का भी उत्पनस्थान में परियाप्त में परियाप्त परियाप्त हुआ रहता है और 89, 88, 77 इसमें सत्वस्थान पाए जाएंगे तो कितने होगें एक दो, तीन, चार, पांट, छे, साथ, आट, नव, दस, ग्यारा आंतिम दो नहीं है बाकि सब ग्यारा सत्वस्थान होगे उत्पनस्थान में उसके उद्वेलना किया हुआ जिव, साथनी पंचेंद्रे परियाप्त तिरेंचों में पैदा हुआ तो आपर उत्पनस्थान में 28, 24 और 22 का सत्व एक अंतरमूर्तकाल के लिए होता है तो इस प्रकारे जिव समस में यह बता है साथ सो चार नमबर गाता है पणदो पणगं पणचदू पणगं बंदू दयसत्त पणगंच पणचक पणग चचचक पणग मठट मियारं सत्तेव अपजचत्ता सामेसु मोय बादरो चेव वेल इंदिया यतिविहा होंति असन्नी कमासन्नी निचे की गाता में स्वामी लिखे हैं और उपर स्थान लिखे हैं स्थान संख्या निचे का एक लेकर के उपर का लगाना सत्तेव अपजचत्ता साथ सो पाच गाता में है उनके बंद उदैस्थान कितने ही पन दो पनगम पाच दो और पाच पाच बंद स्थान दो उदैस्थान और पाच सत्वस्थान फिर सुवमो परियाप्त लेना उसमे पन चदो पनगम पाच बंद स्थान चार उदैस्थान और पाच सत्वस्थान बंद उदैस्थान बंद उ लेना उसमें पनगम पाच बंदस्थान ने वह बंदू दे सत्त पनगम चलिका ना वहापर सब पाच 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 बादर में सब पनगम चलिका ना लेना बंदभी पाच बंदस्थान उदस्थान पाच और सत्वस्थान पाच वहापर छोड़ेना फिर वेल इंदिया विकलें अब परयाप्ट, पहले बताया फिर सुक्ष्ष्थ मों बताया फिर बादर बताया तो बादर में 241, 255 और सत्वस्थान दी पाच ही हैं फिर इल्कलेंडरे में 5 बन्दस्थान, 6 उद्धार और 5 सत्वस्थान हैं कि दोने में घेचा ते तीन उदैस्थान घेचे कुन उदैस्थान जो है दो दो लिखा है वहाँ पर चार चार लेना कि नहीं दो दो है न मतलब दो दो मिलकर के चार हो गई है वहाँ पर दो नच घेचा तो एकीस चोबिस एकीस चबिस आस घेचा ते इसले दो दो ऐसा लग लिखा है वहाँ फिर विकलेंडरिये में पाँच छे और पाँच बंदस्तान छे उदैस्तान और पाँच सत्वस्तान है और सबने पंचेंदरे में चचक पनग खाले असन्य शब्द हैं उसमें छे बंदस्थान, छे उदैस्थान और पांच सत्वस्थान है और सउद्नी में सन्नी में अट्ट अट्ट में यारं आट बंदस्थान, आट उदैस्थान और ग्यार सत्वस्थान इस प्रकार क्रम से लेना 24 छोड़ना है ना बीच का इसलिए 8 होंगे 21 से लेकर 31 से 9 गिनाई थे हो इस प्रकारे संख्या बताई अब कौन-कौन से लेना वो बता रहे आगे तो 706 नमर गाता है बंधा तिय पन चन्नव वीसम तीसम अपन गे उदव इगिचो वीसम इगिचो वीसम थावरत से कमसो बंधा बंदस्थान पहले अपर्याप्त में 5 बंदस्थान बताई व कौन से लेना तिय पन चन्नव वीसम तेविस तिय वीसम पन वीसम चवविसम नव वीसम ये 5 लेना 26 25 26 29 29 29 32 यह अपन्न गे उदो अपरयाप्त में उद़ हैंक इतने का हैं 21-24-26 एकिस प्ला अलग अलग यह लेंगे ना अपरयाप्त वो चार क्यों नहीं लिये एक साथ साथ में लेंगे अलग अलग लेंगे ना एक इंद्रिया अपरयाप्त लेंगे तो वहाँ 21 और 26 ये दो ही सत्वस्थान आएंगे इसलिए दो दो लिया है एक थावर में 21 और 24 और त्रस में 21 और 26 इस प्रकार क्रमशह लेना अब आगे ये बता रहे हैं 707 नंबर गाता बानव दी नव दी चव सत्तम एमेव बंदयं आउंसा सुमिदरेवी अलतिये उदया इगेवी सयादि चव पनयम बताया ना वो सत्वस्थान बताते पहले बंदस्थान 23, 25, 26, 29 और 30 बताया उदयस्थान 21, 24 या 26 बताया और सत्वस्थान ब्यानव दी ब्यानव दी चव उमेव नब्य से लेकर चार लेना नब्य, 88, 84, 22 ये सत्व है इसी प्रकार बंद और सत्व किसमे होगा सुख्ष्म और इतर्मल बादर में बंदस्थान और सत्वस्थान बेही लेना क्या और उदयस्थान क्या होगा और विकलत्रय में भी बंदस्थान और सत्वस्थान सेम आएंगे दोनों जगा 24, 25, 26, 27 लेना और विकलत्रय में आगे बताएंगे आगी की गात्था में इगी चक अड़ नव वीशं तीस इगी तीसं चवियल ठाणंबा बंदतियं सन्निदरे भेदो बंद दिहु अड़ वीशं इगी चक अड़ नव वीशं एगी वीशं चक अड़ वीशं तीस इगी वीशं चक वीशं अड़ वीशं कुव वीशं 21, 26, 28, 29, 30, 31 चवियल ठानमबा विकलत्रे के स्थान के समान ही बंदतियम सन्निदरे असवधनी में बंदस्थान, उदेस्थान और सत्वस्थान है क्योल भेद क्या है उसमें आडवीसं बंददी असवधनी पंचेंद्रे में क्योल विशेष्था क्या गई वह 28 का भी बंद करता है उदेस्थान और वही पाए जाएंगे सत्वस्थान और बाकी के बंदस्थान भी है एक वहाँ पर 28 का बंदस्थान बढ़ गया है अब सवधनी पंचेंद्रे में बताते हैं आगे सन्निम्मे सववबंधो 21 सब पहुड़े एकती संता 24 सोना उदव दसनव परहीन सववयं सत्तम सववबंधो सभी बंदस्थान है और 21 सब पहुड़े एकती संता 24 सोना उदव 21 से लेकर 31 तक सब उदस्थाने केवल 24 से रही थे 20 को छोड़ना इसलिए 8 उदस्थान होये और सत्व दसनव परहीन सववयं सत्तम 10 और 9 का सत्व कम करना बाकि सब सत्वस्थान है 11 सत्वस्थान है इस प्रकार यहां जीव समास में बंदस्थान, उदस्थान और सत्वस्थान की प्ररूपना की है अब आगे अब यह आपने मार्गना में देखना है तो पहले नरगति मार्गना नरगति में कौन कौन सा बंद कर सकते हैं कि वहां कौन कहां से कहां का उत्पन हो सकते हैं पर्यापिवत्वी तुन सा बंद करेंगे और मनुश्य पर्याप्टव तर यह इसे में आ गया और यहांसान सामशां चारो है इसलों आपने मनुशी तिरते तुंत तर इंस्का बंद करेंगे यहादी तिर्टंकर के बंद से सही थे तो, तो दो यी बंद स्थान संभोई नरग में, उद्धान नरग में अपने देखा था, विगदा गत्ती में 21, फिर मिश्र काल में 25, शरी परियाप्ति काल में 27, उच्वास परियाप्ति काल में 28, और बाशा परियाप्ति काल में 29, त और सत्वस्तान यहाँ पर त्रेनो का चवते गुनस्तान के अपेक्षा है ना वहाँ पर पर पहले गुनस्तान में नहीं आता है इसलिए नहीं है चवते गुनस्तान सज्जाएगा तो वहाँ त्रेनो का सत्वा आएगा वहाँ त्रेनो फिर ब्यानो का भी आएगा एक्क्यानो का आएगा और नब्बे का आएगा चार सत्वस्तान होंगे त्रेनो नहीं क्या त्रेनो का नहीं है बराबर है बराबर है बराबर है मिदला कि तिर्टंकर और दीने का सांथ में उन्होंने नरकायक स्थ इन्हेंद किया है तो जीए Ahara Senka Suya music का बंद नहीं करेंगा और पहले नरकाय का बंद किया थो तो भषप नहीं करके नरकाय का बंद नहीं करेंगा इसलिए अरकों तो पहले उनुने बताएं था तिर्टंक मेरा हारा है कि पहले बंदा किया है तो फिर वह सातो गुनास्तान में जाएगा इसा प्हक्षा से उनुन नहीं किया और कर जा सब्सक्राइब direct हो वो बैनों काया ना वहाँ पर तिरतंकर ब्रकुटी के सत्व सहित महीं आएगा न आहरक का कहाँ पर नरख में कैसा हैंगे पहले आयू बांदी हो तो यह आएगे न पर पहले आयू बांदी है तो आहरका बंद नहीं करेंगे अइसा लिया है एक विवक्षर वो है लेकिन वो विवक्षे यहाँ पर नहीं लेते हैं तो तीन सट भस्तान आपकी ग Medicaid पहले उसने आया हरगद्वी का बंद किया, फिर वह पहले में आया, फिर वह उसने नरकायू का बंद किया, वापिस वो चवते में जाकर के तिरतंकर प्रकुर्ती का बंद करता है, फिर वह नरक में जाने के सनमुख होगा, तो वहां पर त्रहनौ का सत्व नरक में गया, तो लेकिन वह भी वक्षिया पर नहीं लें कि नरकायो का बंद करता है तो वह जिव सात्वे में नहीं जाता है इसलिए वह आरख द्विका बंद उन्होंने नहीं लिया लेकिन वह नरकायो का पंद पहले होना चाहिए न इसको आप चौते से पहले में लाना चाहिए न उसको वह यह बता रहे हैं मारज जी वह विवक्षा बता लेकिन वह विवक्षया नहीं लिए नरकायो का बंद क्या जी उपर नहीं जाता है इसलिए वह विवक्षा नहीं है तेरेंचे कत्य में बंद स्थान कंसे होंगे आखिर के 31 और एक छोड़ करके सब हो सकते हैं तेवीस वी का भी बंद कर सकता हैं 25 का भी बंद कर सकता हैं 26 का भी बंद कर सकता हैं 28 उन्टीस और टीस छे बंद स्थान आएंगे और उद्थान की रियंचे सामाने तो एक इंद्रे के विकलत्रे के और सब्ने पंचिंद्रे के सब आएंगे इसमें तो 21 का होगा एक इंद्रे के अपेक्षा 24 का होगा 25 का भी होगा और 26 जो है सबी के अपेक्षा है 27 में एक इंद्रे के अपेक्षा है 28 उन्टीस तीस और 31 एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नव नव उद्थान होंगे तेरें जगति में और सट्व स्थान यहां पर तेरेंच गति में तिरतंकर प्रकूर्टी का सट्व नहीं रहता है किस अपेक्षा से प्रकाता भी कर सकता हैं, पर सभी प्रकार के बंदस्थान आएगी यहां, चारो गति में उत्पन होता है, इसलिए 30, 31 और एक का भी होगी, तो आठ बंदस्थान आएगी, और उदस्थान यहां पर केवल 24 नहीं आएगा, 24 का उदस्थान एक इंद्रे में पाया सकता है, इसल होगा, तो ग्यारा उदस्थान आएगी, जए 21, 20 भी आएगे नहीं, आगे, 30, 21, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 9, और आट, ग्यारा उदस्थान आएगे केवल 24 नहीं है, और सत्वस्थान यहां बेतना है, पांच है, और यहां सत्वस्थान कितने होगे मनुष्यों में? बैसे कहांगी हुद मनुष्थान में पाया होता है, तो इसलिए बैसे को उद्वेल नहीं होगा, मनुशादिल की जिसने उद्वेलाई चिक है, और मनुशेकरथी में कैसे पाया होगा, इसलिए वहाँ पर एक सत्वस्तान नहीं होगा, 12 सत्वस्तान होगा, 13 है न, तूस में से 12 होगे, एक केवल बैसे चोड़ना, बाकि सब 39 से लेकर के, 12, 21, 22, 28, 84, 82, 87, 99, 99, 99, 99, 99, 99, 99, 99, 99, 90, 99, 100, 10, 10, 10, 10, 10, 12 सत्वस्तान पैंचें, देवगत्ति में नरगत्ति के समान महापर लेकिन एक इंद्र में पाइदा हो सकते हैं सवधर्मद्विक तक के देव एक इंद्र में पाइदा हो सकते हैं इसलिए एक इंद्रे का परियाप्त बंद करेंगे पचिस का 26 बेक इंद्रे परियाप्तिते उसका भी बंदा करेंगे, 28 का नहीं करेंगे, 29 और 30 का बंदा करेंगे, 31 और 31 का बंदा तो 78 पे गुणिस्थान भी होता है, उसे 4 गुणिस्थान पाईज़ होता है, उसे 4 गुणिस्थान जो है यहाँ पर नरग की समाल, 21, 25, 27, 26 का नहीं होता है ना, दो एक सार बढ़ते हैं परगातर हुए आज़वति, 28 और 29, तो 5 उसे 5 उसे 5 और सत्वस्थान भी होता है, और सत्वस्थान यहाँ पर प्र्यान्व का भी होगा, ब्यान्व, एक्यान्व और नभी, तो 4 सत्वस्थान पाईज़ होता है, साथ सो दस नंबर की गाता है, दो छकट चौकम, निरयादि सुनाम बंद ठानानी, पन नव एगार पणयम, ते पंच बारस चौकंच, आदिसो, क्रम से लगाना है, नरक आदिक में, नाम कर्म के बंद स्थान, दो छक अठ चौकम, नरक में दो बंद स्थान है, तिरयंच में छे बंद स्थान है, पहले सब बंद स्थान बताएं, अब उदै स्थान बताते हैं, पन नव एगार पणयम, पाच उदै स्थान नरक गति में, नव उदै स्थान तिरयंच गति में, ग्यारा उदै स्थान मनुष्य गति में, और पाच उदै स्थान देव गति में, पिर सत्वस्थान बताते हैं ती पंच बारस चवकम उनरक में तीनो सत्वस्थान मतिरेंच में पांच सत्वस्थान मनुश्य में बाराच सत्वस्थान और देव में चार सत्वस्थान इस प्रकार चारोगति में कितने बंद उदेस्थाने वो बताएं अब कौन-कौन से हैं वे आगे गाता में बताते हैं मैं उदैस्थान कितने सत्वस्थान कितने वो बता रहे हैं 711 नमबर गाता एगे वियले सयले पणपण अडपंच चक्के गारपणं पण तेरं बंधादी से सादे से विदिनियं द्रिय और सकलेंद्रे में पाँच बंदस्थान एकेंद्रे में विकलेंद्रे में पाँच और सकलेंद्रे में आठ बंदस्थान है अभी जो यहाँ पर अपने देखा था ना पहले जो समास में एकेंद्रे में देखे थे पाँच पाँच ही बंदस्थान आये थे 23, 25, 26, 29 और 30 वेई आपर एकेंद्रे में और विकलेंद्रे में होंगे और पंचेंद्रे में सभी के सभी बंदस्थान होंगे सभी जीवाएंगे उसमें आठे फिर उदैस्थान जो है एकेंद्रे में पन और विकलेंद्रे में उपर है न अपनाड़ फिर पंच चक्के गार पाँच उदैस्थान और विकलेंद्रे में छे उदैस्थान और पंचेंद्रे में ग्यारा उदैस्थान पंचेंद्रे में जैसे यहाँ पर आये ना मनुष्य में वे सब आयेंगे क्योंकि पंचेंद्रे मनुष्य भी आएगा न महाँ पर तो ग्यारा सभी सत्वस्थान वदरिस्थान आएंगे और सत्वस्थान कितने हैं पनतेरम बंदादी सेसा देसे भी इदिनियम पाँच एकेंद्रे में पाँच सत्वस्थान विकलेंद्रे में भी पाँची सत्वस्तान है और पंचेंद्रे में तेरा के तेरा सभी सत्वस्तान होंगे क्योंकि पंचेंद्रे में सभी जिवाएंगे इसले पंचेंद्रे तो चोद्वे गुनस्तान तक कहेंगे लेकिन सउधनी जो है तो बारवेगुनस्तान तक ही लेंगे, साउधनी है, साउधनी, अब एक कौन-कौन से प्रकुर्तियां है, उसको आगे बताते हैं, अपने गति की तो लगाई है, उतना पढ़ते हैं अपने गति तक, मेरा यादी नाम बंधा, उगुतीसम तीसम आदिमं चक्कं, सवं पहचक कुत्तर, वीश उगुतीसम दुगं हो दी, नरक आदिक में नाम कर्म के बंदस्थान, दो बतायते बंदस्थान, कौन से दो हैं, उगुतीसम तीसम, उन्तिस और तीस, और तिरेंचे गति में छे बतायते, वी कौन से हैं, आदिमं चक्कं, पहले छे बंदस्थान, तैस से ले करके, तीस तक छे लेना, फिर सत्वस्थान जो है, मनुश्य गति में बंदस्थान सवम, सभी है, आटो के आटो, और देवगति में पणवीस, छक्कवीस, उत्तर लगाना, पणुत्तरवीस, चक्कुत्तरवीस, उगुतीसं, दुगं, मतला 29 और 30, 25, 26, 29 और 30, ये चार बंदस्थान जोगति में है, ये बंदस्थान बताये चारोगति के, कौन-कौन से है वे, अब उदस्थान बताते आगे, चारोगतियं के, दया, एगी, पण, सग, अड, नववीसं, एकवीस, पहोडिनवं, चोवीस, ही नसवं, एगी, पण, सग, अठ, नववीसं, उदया, उदैक्रम से लगाना, नरुखकति में, एगी, वीस, पण, वीस, सग, वीस, अडवीस, नववीस, पांचे नववीस, आपर, 21, 25, 27, 28, 29 और मतिरेंचे गति में, 21 पहोडिनवं, 21 से लेकर के नवव उदैस्तान है, 21, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, यह नव है, फिर मनुश्य गति में, ग्यारा बताएं, तो 24 ही नसवं, 24 को छोड़कर सभी हैं, और देव गति में, एगी वीस, पनवीस, सगवीस, अठवीस, नवीस, नरगति में जैसे वैसे ही, 21, 25, 27, 28 और 29 है, और सत्वस्तान बता ते चारो गतियों में, सत्ता बानव उदितियं, बानव दे नव दे अटसी दितियं, बास दिही नसवं, तेनव दे चावकयं हो दियं, सत्ता बानव दितियं, नरगति में सत्ता ब्यानव से लेकर के तीन है, ब्यानव ए, 91 और 90, फिर मतिरेंच गति में, बानव दी, नव दी, अटसी दितियं, ब्यानव द नव दे, अटसी दितियं, फिर मनुष्य में बासी दी ही न सव्वं ब्यासी से ही सभी सत्वस्थान है और देवगत्ती में तेन अउदी चवक हैं इस प्रकार चार सत्वस्थान है अब आगे इंद्रे मारगणा में अपने लिखा नहीं है उसको लगाया नहीं था कल करेंगी ते इंद्रे मारगणा की संख्य एक साथ बताई और फिर प्रकुर्तिय उसकी एक साथ बताई अचे इंद्रे मारगणा की गात भी आगे दिये क्या साथ्चो ग्यार नंबर की गात आप दिये साथ्चो चौधा में दिये कली लेते इसको लगाना पड़ेगा इसका पहले चौधा मारगणा इसे याद करो सब कौन कौन सी मारगणा में कौन कौन से बंदस्तान संभो है तो जानिये यह मैं शुद्ध चैतन्य मैं जीव ही हूँ जानिये स्वयम को मैं बंदस्तान को भी केवल जानने वाला ही हूँ बंदस्तान का स्वामी नहीं हूँ मैं बंदक नहीं हूँ नयायक ही हूँ जानिये कर्म के उद्ध को भी भोगने वाला नहीं केवल जानने वाला हूँ कर्म का उद्ध कर्म में है मुझ में नहीं है जानिये कर्म के सत्व को भी मैं केवल जानने वाला ही हूँ कर्म के सत्ता का स्वामे नहीं हूँ मैं अपनी निजद न्यायक सत्ता का ही स्वामे हूँ जानिए अनन्त गुणों की सत्ता ही मेरी सत्ता है मेरे सत्वस्थान में अनन्त गुण है उसमें मुख्य चैतन्य है यह में चैतन्य लक्षन वाला जीव ही हूँ स्पर्शरस गंद लक्षन वाला पुदगल नहीं हूँ कर्म नहीं हूँ, नो कर्म नहीं हूँ जाने लक्षन भेद से लक्ष में भेद कीजिए यहाँ पर चैतन्य लक्षन प्रतिती में आ रहा है स्वानवो प्रत्यक्ष है यह चैतन्य स्वरूपी मैं हूँ जानिए शुद्ध चैतन्य सत्ता स्वरूप परम विशुद्ध ज्ञानस्वरूपो सर्व विशुद्ध चिन्मात्रस्वरूपो अखंड ज्ञायकस्वरूपो अनाध्यनंत चैतन्य स्वरूपो पो सर्वद्यत्व शक्ति संपन्नस्वरूपो पो एकोहं द्रोहं शुद्धोहं ओम् ओम् नमोलोए सव्वसाउनं ज्ञाँन्नस्वरूपो झाल झाल दरोहं ज्ञाँन्नस्वरूपो